नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका tcTailor चैनल में। दोस्तों इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप फास्ट पल्ला किस तरीके से जोड़ सकते हैं। जैसे कि सलवार के दो पल्ले जोड़ना हो आपस में तो आप स्पीड में मतलब कैसे जोड़ सकते हैं, जो काम आपका एक मिनट में होने को है वो आधे मिनट में हो जाए, क्योंकि इससे जो है आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा, पीस आपका जल्दी बनेगा और आपका हाथ भी तेज़ होगा, और जब हाथ तेज़ होगा आपका तो उसमें आपको भी काफ़ी फ़ायदा है। तो इसमें मैं काफ़ी तरीके बताऊंगा जिससे आप तेज़ पल्ला जोड़ सकते हैं। तो क्या-क्या ट्रिक हैं वो हम इसमें बताएंगे। अब देखिए इसमें जो ट्रिक हम बताएंगे, ज़रूरी नहीं है शुरुआत में आपसे वैसे एकदम चलने लगे, जैसे मैंने बताया आप तुरंत ही गए करने लगे, थोड़ा सा टाइम लग सकता है सीखने के लिए, कहने का मतलब हाथ में प्रैक्टिस के लिए थोड़ा सा टाइम लग सकता है, लेकिन आप दो चार बार प्रैक्टिस करेंगे तो उसके बाद आराम से आप सीख जाएंगे। और उसके बाद उसी तरीके से जब आप काम करेंगे तो आपका पल्ला जो है बहुत तेज़ आप जोड़ सकते हैं, चाहे सलवार का हो, चाहे पेटीकोट का हो, चाहे सूट हो, अनारकली वाला जोड़ने को, मतलब कुछ भी हो, आप कोई भी डबल पल्ला करके और तेज़ जोड़ सकते हैं। तो क्या-क्या चीज़ें हैं, कैसे करना है, तो इस वीडियो में हम बताएंगे। तो वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो लेकिन अब जैसा कि मेरे पास ये पल्ले हमने लिए हैं दो, देखिए काफ़ी लंबे लंबे हैं, ये देखिए। अब इनमें मैं आपको जोड़ के दिखाऊंगा कैसे जोड़ना है इनको आपस में। पहली स्टेप में आपको क्या करना है, अगर आपके पास ज़्यादा पल्ले हैं तो घुटने पे आप यहाँ पर रख लें सारे पल्ले, और यहाँ से ही उठा के और इस्तेमाल करते जाएं ऐसे करके, क्योंकि इससे क्या होगा आपको बार बार नीचे झुकना नहीं पड़ेगा। सबसे पहली चीज़ तो ये हो गई जिससे आपका काफ़ी टाइम बचेगा, समझ गए ना, कोई सा भी पल्ला हो कितने भी हों। दूसरी बात, पल्ला तुरंत मिलाया और यहाँ पर ऐसे करके लगाई सिलाई, टाँकी लगाई। अब देखिए बहुत से लोग क्या करते हैं वो मैं आपको बताता हूँ। बहुत से लोग क्या करते हैं, इतने ऐसे करके पहले तो वो संभालते हैं ऐसे करके बहुत देर तक, और उसके बाद ऐसे रखते हैं, फिर ऐसे करके सिलाई लगाते हैं, फिर थोड़ी सी लगा ली, फिर उसके बाद ऐसे करके रखी थोड़ी सी और फिर यहाँ पर लगाई। तो जब ज़रा ज़रा सी थोड़ी थोड़ी सी सिलाई लगाएंगे, बार बार मशीन रोकेंगे तो वहाँ आपका टाइम बहुत ज़्यादा ख़राब होगा, और उससे क्या होगा कि आपकी सिलाई जल्दी नहीं लगेगी और बहुत ही धीरे धीरे आप काम कर पाएंगे। अब आपको करना क्या है, तो आपको ऐसे बिल्कुल भी नहीं काम करना है। अब इसमें क्या करना है, पहली तरीका मैं आपको बताता हूँ। अगर कोई पल्ला जोड़ना हो तो सबसे पहले तो ये पहली ट्रिक में आ, इसमें मैं काफ़ी तरीके बता रहा हूँ, तो पहले स्टेप में आप ऐसे भी जोड़ सकते हैं। तो देखिए ऐसे करके लंबा सा आपने पकड़ लिया, ऐसे करके तुरंत ही एकदम, हाँ जल्दी चलाना है थोड़ा सा, और उसके बाद यहाँ पर देखिए ऐसा करके उंगली से दबा लिया, अंगूठे से दबा लिया, और ये वाली बीच वाली उंगली है इससे ये पकड़ लिया यहाँ पर, और उसके बाद ऐसे करके पकड़ा है ना, और फिर आपने मशीन चलाना शुरू कर दी। अब फिर आपने हाथ सीधा कर दिया।
तो ये देखिए, ये आपका कितनी लंबी एक ही बार में सिलाई लगी है ना। तो पहली चीज़ में ये हो गई, आप ऐसे कर सकते हैं, ऐसे बार बार। फिर आपने ऐसे करके पकड़ा, तुरंत ही हाथ लगाया ऐसे करके और फिर सीधी सिलाई लगाना शुरू कर दी, बहुत जल्दी काम होगा। पहले स्टेप में तो आपको ये करना, अगर आप ऐसे शुरुआत में लगाना चाहते हैं तो ऐसे भी लगा सकते हैं। अब मैं जो दूसरा तरीका बताऊंगा वो उसमें थोड़ा सा आपको टाइम लग सकता है सीखने के लिए, पर आपसे काम हो जाएगा। एक बार सीख गए तो बहुत फास्ट करने लगेंगे। तो क्या है, इसको पहले खोल लेते हैं, फिर मैं आपको बताता हूँ। अब देखिए इसमें आपको क्या करना है, आपको ये जो पल्ले हैं ये ना इधर फेंकना है ना इधर फेंकना है, एक एक बराबर से सीधे पल्ला यहाँ पर डाल देना है, या फिर आप ऐसे करके इसको रख सकते हैं इधर साइड में, इधर साइड में दोनों पल्ले इधर साइड में रखना है। तुरंत उठाए ऐसा करके डाल दिए, ओके, समझ गए ना। ऐसा नहीं है एक पल्ला आपने इधर फेंका ऐसा करके एक पल्ला इधर फेंका, ऐसा कुछ नहीं करना है। बराबर से कहने का मतलब इनमें एक जुड़ाव सा हो जाए, ऐसा करके। पहले स्टेप में तो ये करना है। दूसरे स्टेप में क्या करना है, अगर कोई पल्ला जोड़ रहे हैं तो इसको ऐसे करके एक उंगली से नीचे वाली से ये दबाएं और अंगूठा, और ये बीच वाली उंगली है इससे ये सपोर्ट दें इसको, और वही काम इसमें करें। इस, इसमें जो है ये वाली जो दो उंगलियां हैं इससे नीचे के दबाएं ऐसे करके और हल्के से, और ये अंगूठा, तो तीनों पल्ले देखिए आपके दोनों पल्ले तीनों उंगलियों में अटैच हो गए एक तरीके से, हो गए ना। मतलब एक ही हाथ में तीनों प, दोनों पल्ले आपके आ गए। एक देखिए नीचे से हमने ऐसा करके दबाया, एक ये दबाया और तीसरा ये अंगूठा है, है ना, और ये हमारा इधर हो गया, तीनों पल्ले इधर साइड में। अब आपको क्या करना है, अब ऐसा करके रखना है और ऐसा करके लगा देना है सिलाई। ये देखिए, अब देखिए आपका इधर उधर पल्ला नहीं होना चाहिए, एक इधर है नीचे वाला पल्ला, एक इधर है, तो इससे क्या होगा आपका हाथ सेट नहीं होगा, बार बार आप संभालेंगे कपड़ा इधर उधर भागेगा तो नहीं हो पाएगा। आपको एक साइड में उधर साइड में दोनों पल्ले बराबर से डाल देने हैं ताकि एक चपक के बिल्कुल चलना चाहिए आपके पल्ले। अब दूसरी चीज़ क्या है, अगर आपके पल्ले में नम आए नीचे को तो आपको क्या करना है, ये दोनों नीचे की उंगलियां हैं इनको हल्का सा कपड़ा टाइट करना है और अंगूठे से हल्का सा कपड़ा ऊपर का नम करना है, जिससे आपका नीचे के नम बिल्कुल नहीं आएगी, समझ गए ना। तो इस तरीके से आपको करना है। अगर आप जो पल्ला खींच देंगे, ऊपर का खींचेंगे तो ऊपर का ना टाइट हो जाएगा, नीचे का खींचेंगे तो नीचे का हल्का टाइट हो जाएगा। दोनों बराबर रखने की इच्छा है तो दोनों आपको खींचना नहीं है, बिल्कुल ही ऐसे ही रख लेना है, दोनों बराबर हो जाएंगे। अब उसके बाद देखिए हम लगाते हैं सिलाई। इधर साइड में पकड़ लिया, कितना भी चौड़ा हो आप पकड़ सकते हैं, और इधर साइड में तीनों इस तरीके से दोनों कपड़े तीन उंगली, दो उंगलियों और एक अंगूठे से दबा लिया हमने। अब देखिए हम लगाते हैं सिलाई, ये देखिए।
अब इसमें देखिए ये हमारा उल्टी तरफ है, आप देख सकते हैं कहीं पर नम आ रही है, नहीं आ रही है ना, ऊपर आ रही कहीं नहीं आ रही, बिल्कुल बराबर जुड़े हुए हैं। तो इसमें क्या है, आप बहुत फास्ट जोड़ सकते हैं, मोटर हो चाहे कैसा भी हो, तुरंत पल्ला जोड़ गया। अब देखिए हमने इतनी जल्दी से सिलाई लगा दी। अब अगर आप वो छोटी छोटी ऐसे करके लगाते हैं बार बार, ऐसे फिर मिलाया फिर लगाए, उसमें कितना ज़्यादा टाइम लगता है। बार बार आपकी कितनी जगह मशीन रुकेगी, दस जगह आप मशीन रोकेगा तब एक सिलाई लगा पाएंगे, ऐसे एक ही बार में सिलाई लग जाती है। तो ये ट्रिकें बहुत ही काम की होती हैं, छोटी छोटी होती हैं पर बहुत ही काम की होती हैं। तो इससे ही आप सुपर फास्ट कारीगर बन सकते हैं। यही तरीके होते हैं बहुत ज़्यादा, क्योंकि मशीन और मोटर एक ही स्पीड होती है भाई, उसमें कोई स्पीड ऐसा तो है नहीं कि सुपर फास्ट कारीगर है तो उसके पास स्पीड उसे ज़्यादा मिल जाएगी, ऐसा कुछ नहीं है। क्योंकि स्पीड मोटर में उतनी होती है, दोनों को मोटर एक जैसे दिए जाते हैं। जितनी slow कारीगर के मोटर में स्पीड होती है उतनी ही फास्ट कारीगर के ये मोटर में स्पीड होती है। पर ऐसा क्या होता है कि भाई वो तुरंत ही आपसे बहुत ज़्यादा ज़्यादा पीस बना देता है और आप कम बना पाते हैं। तो इसका कारण यही होते हैं, ये छोटी छोटी ट्रिकें होती हैं, बहुत ही काम की होती हैं। ये उनके समझ में नहीं आता है जो slow कारीगर हैं, उन्हें बस लगता है कि बस सिलाई करना है, बस ऐसे काम करना है बस। उन्हें ये नहीं वो ये कोशिश नहीं कर पाते हैं कि हमें तेज़ कैसे काम करें, तो इसी वजह से वो slow रह जाते हैं और super fast fast हो जाते हैं। और मेहनत दोनों में एक जैसी ही होती है, थोड़ा बहुत अंतर होता है मेहनत में। तो इस तरीके से आपको ऐसे ही वीडियो और चाहिए हो तो कमेंट में हमको कमेंट करें। तो वीडियो ये पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।